जय हिंद, जय शिक्षक। साथियों, मेरे इस चैनल में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कक्षा एक के लिए बारह हफ्तों का कैलेंडर जारी हुआ है। अब उस समय सारणी के अनुसार गतिविधि संचालित करने के लिए एक आदेश पारित हुआ है, वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। सेवा में जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी समस्त जनपद उत्तर प्रदेश, विषय है school readiness के अंतर्गत कक्षा एक में संचालित गतिविधि कैलेंडर की समय सारणी के संबंध में। महोदय, कृपया राज्य परियोजना कार्यालय के पत्रांक इतने दिनांक 31 मार्च 2022 का संदर्भ ग्रहण करने का कष्ट करें, जिसके द्वारा school readiness संबंधी 12 सप्ताह की गतिविधि कैलेंडर के प्रयोग हेतु दिशा निर्देश प्रेषित किए गए हैं। उक्त के क्रम में अनुश्रवण एवं अनुसमर्थन प्रदान करने के उद्देश्य से प्रत्येक सप्ताह के प्रारंभ के एक दिन पूर्व उस सप्ताह की गतिविधियाँ संक्षिप्त रूप में ऑडियो एवं विजुअल के रूप में प्रधानाध्यापक के व्हाट्सएप ग्रुप में साझा की जा रही हैं। उक्त के पश्चात प्रत्येक सप्ताह के अंतिम दिवस अर्थात शनिवार को जनपद द्वारा संलग्न गूगल फॉर्म पर सूचना प्रेषित किया जाना है। गूगल फॉर्म को पूर्ण कराए जाने का उत्तरदायित्व जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी संबंधित जनपद का होगा। उक्त हेतु जिला समन्वयक एमआईएस एवं प्रशिक्षण नोडल एसआरजी संबंधित गूगल फॉर्म को भरना सुनिश्चित करेंगे। और ये आदेश है डॉक्टर पवन कुमार का, यूनिट प्रभारी प्री प्राइमरी शिक्षा, समग्र शिक्षा, उत्तर प्रदेश। तो इस आदेश को देखते हुए अब 25 अप्रैल से जो कैलेंडर जारी होना है वो जारी हो जाएगा। कक्षा एक में कैलेंडर के अनुसार ही सारी गतिविधियां संचालित करानी है। फिर मिलती हूँ आपसे, तब तक के लिए गुड बाय।